हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम अवकाश दिनम यानी छुट्टी का एक दिन पर संस्कृत भाषा में निबंध देखने जा रहे हैं। इस इंग्लिश में हॉलीडे कह सकते हैं। ये थोड़ा तीन वर्ड में आपको कन्फ्यूज़न होता होगा कि एक होता है लीव, इसका भी मतलब छुट्टी होता है, हॉलीडे इसका भी मतलब छुट्टी होता है, और एक होता है वेकेशन, इन इसका भी मतलब हिंदी में छुट्टी होता है। लेकिन इस पहले वाली लीव की बात करें तो जब हम खुद से छुट्टी लेते हैं तो उसे लीव कहा जाता है। जब एक, दो या तीन दिन की ऐसे छुट्टी होती है, जैसे संडे की कोई फेस्टिवल आ गया तो वो। जब लंबी छुट्टी जैसे दस से बारह दिन की छुट्टी बढ़ जाए तो उसको कहते हैं वेकेशन। ये इन तीनों वर्ड का डिफरेंस, लेकिन इसे संस्कृत में इन तीनों वर्ड के लिए अवकाश दिनम ही है। सो लेट्स स्टार्ट ऐसे ऑन अवकाश दिनम इन संस्कृत लैंग्वेज। बालकानाम आकाश दिनम बहु रोचते, अवकाश दिनम बहु रोचते। जो बच्चे होते हैं उनको छुट्टी का दिन बहुत अच्छा लगता है। वो इंतज़ार करते हैं मंडे से कि अब आएगा अगली छुट्टी, कितने दिन आएंगे। अवकाश दिनेषु विद्यालयं गन्तुम् अस्माभिः चिंता न कर्तव्य। अब जिस दिन छुट्टी होती ना हमें उस दिन स्कूल जाने की कोई चिंता नहीं होती, मस्त बैग फेंका आराम से सोते रहो। और लेट उठते हैं कई बच्चे तो। वयं प्रातः काले यावत् सुप्तवन्तः, हम प्रातः काल उठता ही नहीं है, मतलब जल्दी से सुबह उठता ही नहीं है। तस्मिन् दिने वयं बहु क्रीडामः, उस दिन हम बहुत ज़्यादा खेलते हैं, उस दिन हम बहुत खेलते हैं। वयं सर्वे मित्राणि क्रिकेटं व कबड्डी व क्रीडितुं भूमौ गच्छामः। उस दिन हम सभी मित्र क्रिकेट कबड्डी खेलने के लिए चल भाग जाते हैं भूमि पर, या ग्राउंड भी बोल सकते हैं। वर्षा ऋतु वयं गृहे एव कैरम कार्ड्स व वीडियो गेम्स क्रीडामः। जो वर्षा के दिन, देखिए गर्मी और ठंडी में तो चले जाते बाहर घूमने, लेकिन वर्षा के दिनों में पानी गिरने लगता है, तो उस टाइम वर्षम दिने जो वर्षा के ऋतु होता है उस मौसम में घर पर ही कैरम कार्ड्स और वीडियो गेम खेलते हैं। अवकाश दिनं माता निश्चित रूपेण किंचित वा आय अन्यं व्यंजनं पाचयति। जिस दिन छुट्टी होती है उस दिन माता निश्चित ही कोई अच्छा सा व्यंजन पचती है यानी बनाती है। सायंकाले वयं भ्रमणार्थं गच्छामः। शाम के टाइम हम घूमने के लिए जाते हैं। कदाचित् वयं मातृपितृभिः सह सिनेमा गृहम् अपि गच्छति। कई बार हम अपने माता पिता के साथ सिनेमा गृह भी चले जाते हैं। वास्तवम् अवकाश दिनं बहु मजा भवति। वास्तव में तो ये छुट्टी के दिन में बहुत मज़ा आता है, बहु मज़ा यानी बहुत मज़ा आता है। So at last thanks for watching the video. Please share the video as much as possible with your friends and classmates.